वेल्कम तो माई यूटूब चैनल क्रेजी डिजाइन्स आज के इस फोटेशुप टेटोरियल में हम सीखेंगे हम किस तरह से अपने किसे इमेज या टेक्स पर बिलिच अफेक्ट अप्लाय कर सकते हैं जैसे कि इस वकत आप देख सकते हैं यह मैंने अप्लाय किया भी इस इम करते हैं गिलिच अफेक्ट आप किसी इमेज पर अप्लाय कर सकते हैं मैं इस वाले इमेज पर अप्लाय करके दिखाता हूं आपको फस्टेप में आप अपने इमिज को ओपन कर लीजेगा अब हम इस इमिज को डिसाचुरेट करेंगे इसके लिए आप यहां से जाएंगे सब्सक्राइख यूजरेट करने के बाद कट्रॉल जए प्रेस कीजिएग इसी की एक और कॉपी बना लीजिए कॉपी बनाने के बाद इसकी स्पेस पर डबल क्लिक करेंगे और यहां से आ जाएंगे लेस्ट्राइल में यहां आने के बाद आप इस चैनल में сильно कमें आप्श सकते हैं यह देखिए मैं इसको 3D FAS करते हूं और लेफ्त की तरफ लेके जाओंगा सवरी रैट की तरफ लेए के ज़ारहा हूं मैं इसको यह करने के बाद हम यहां से रेक्टेंगल मार्की टूल करेंगे और इस तरह से इसकी माउस से मूव कर सकते हैं राइट की तरफ कंट्रोल डी प्रेस कीजिएगा यह देखिए यहां पर आपको एफेक्ट दिख रहा होगा मैं जूम इन करके दिखा देता हूं इस तरह से इसको मल्टिपल टाइम समय करना है फिर से मार्की टूल सेलेक्ट करेंगे इस बार मैं यह अब जां तक लेक्पे आऊंगे फिर से प्रेस करेंगे और इस बहर में राइट की तरफ लेकि जालता अब इस तरह हमें उसे पर एप्लाइय करने कंगा कि इन Dare लेर एड करेंगे जो के blank layer होगी, blank layer एड करने के बाद हमें इसमें white color fill करना है, मेरा foreground color white है, मैं अपने keyboard से add backspace प्रेस करता हूँ, यह देखिए इसमें white color fill हो चुका है, अब हम इसलिए को convert कर देंगे smart object में, इसके लिए आप right click कीजिए और convert to smart object बना दीजिए, next step में हम यहां से जाएंगे filter में और यहां से use करेंगे filter gallery, यहां filter gallery में आने के बाद, आप sketch के folder में आईएगा, यहां पे आपको half turns pattern दिख रहे होंगे, यह देखिए, यहां दो ही रखता हूँ, और इसके बाद हम यहां से okay कर देंगे, यह filter apply करने के बाद, अब हम इसका blending mode change करेंगे, यहां नार्मले पर click करेंगे, और यहां से use करेंगे overlay, इसकी fill को भी हमें करना है, हम यहां से fill को open करेंगे, और इसको मैं कम करता हूँ, इसको मैं manually type कर देता हूँ, यहां पे 22 के आसपास रखूंगा, उसके बाद हम यहां से enter कर देंगे, मैं आपको zoom करके दिखाता हूँ, यह देखिए, यह आपको दिख रहा होगा इसका effect, control zero press करते हैं, से fit to screen द करता हूँ, यह मेरे पास पहले से open है, colorful image है, इस तरह के image आपको easily मिल जाएंगे, आप इसको control A press कीजिए, और फिर control C press कीजिए, इसको copy कर दीजिए, और इस document में वापिस आने के बाद, control V press करेंगे, इसको paste कर देंगे, इसके बाद control T press कीजिएगा, और alt and shift press करते होगे, इ यहां से हम यूज करेंगे overlay, इस key fill को भी हमें कम करना है, हम इस key fill को 50% रखेंगे, और इसके बाद हम यहां से enter कर दीजिएगा, आप देख सकते हैं, हमरा glitch effect दिखने लगा, next step में हमें text भी add करना है, text add करने के लिए आप इससी वारी layer को select कर दीजिएगा, और अपने keyboard से T press कीजिए, type to select कर दीजिए, यहां से आप इसका font change कर सकते हैं, जो भी आप font रखना चाहते हैं, मैं billboard यूज कर रहा हूँ, आप कहीं भी click कीजिए, और जो भी type करना चाहते हैं, आप कर दीजिए, मैं यहां पे glitch ही type करता हूँ, इसके बाद यहां से ok कर देंगे, अब मैं इ इसको rasterize करना, बाद में as a font use नहीं करना, यह देखिए, मैं इसको इतना रखता हूँ, और इसके बाद हम यहां से enter कर देंगे, अब इसी layer पर right click करेंगे, और इसे यहां से rasterize type कर देंगे, अब यह text नहीं रहा, अब यह rasterize हो चुकी यह layer, अब हम Ctrl J प्रेस करेंगे, और इसको भी हम right की तरफ लेके जाएंगे, यह देखिए, मैं थोड़ा सबस ले जाता हूँ, right की तरफ, और नीचे वाला जो text layer है, अब वो rasterize हो चुका है, इस layer पर हम double click करेंगे, और lay style में आने के बाद, इस बार हम red को नहीं बंद करेंगे, green और blue को बंद करेंगे, यह दे same process है, जो कि हमने image के साथ किया था, हम इसकी भी यह देखिए, selection बनाएंगे इस तरह से, और इसको मैं left की तरफ लेके जाता हूँ, थोड़ा सा, आप arrow key की मदद से लेके जाएंगे, तो बहुत असानी से हो जाएगा यह, फिससे इसको D select करेंगे, control D press करते हैं, और मैं यहा लेके जाओंगा, और मैं V press करूंगा, और यह दिखी यहां लेके जाते हैं, इसी तरह एक दफ़ा और apply करता हूँ, इस पर, यह देखिए, इस तरह से apply कर दीजिगा, अब हम control D press करेंगे, और इसको D select कर देंगे, अब हम control 0 press करेंगे, इसे fit to screen देखते हैं, अब आप देख सकते हैं, हमारा glitch effect दिखने लगा है, अगर आप अपने image पर और इस तरह के effect को apply करना चाहते हैं, तो इसके लिए फिर से image को select कीजिए, और same process है, यह देखिए, मुझे यहां पर लग रहा था कि यहां पर apply करना चाहिए, मैं यहां पर थोड़ी selection बनाता हूँ, फिर से we press करे करेंगे, और यहां से भी मैं इसको right की तरफ ले आता हूँ, ctrl d press करेंगे और इसको deselect कर देंगे, अब आप देख सकते हैं, हमारा glitch effect complete हो चुका है, इस तरह इन step से भी हमल करते हुए, आप अपने किसी भी image या text पर glitch effect apply कर सकते हैं, I hope आपको आज का tutorial अच्छा लगा होगा वीडियो पसंद आई तो like कीजिए, मिरे चैनल को subscribe कीजिएगा, मिलते हैं next वीडियो में एक new tutorial के साथ, thank you